हाई फ्रेंड्स मैं हूँ इसके और टेक्नो सेंस में आप सब का स्वागत है फ्रेंड्स ये क्रोसवर नेटवर्क अनली फूर सावफर के लिए बनाया गया है और इस क्रोसवर नेटवर्क का फूल डीटेल्स वीडियो मैं अपने चैनल पे दो दिन पहले ही पोस्ट किया था तो वो जो सारे कुस्टिन आप सबने किया था उसका ही आज मैं एंसर इस वीडियो पे देने वाला हूँ तो फ्रेंड्स देखिए कई सारे लोगों ने इसका पुछा कैसे इसको लगाना चाहिए ये कहां से मिलेगा इस पे कितना इंच सावफर मैक्सिमा मिनिमाम चलाया ज जा सकता है ये सारे वैलूबल टॉपिक पर मुझे कुस्टिन किया तो चलिए फ्रेंड्स आज मैं इसका फूल डीटेल्स आप लोगों के साथ सेयर कर रहा हूं और जो फ्रेंड्स आज मेरे चनल पर नया आया है आप सब प्लीच मेरे चनल को जरू सबस्क्राइब कीजिए और इस क्रोसवर नेटवर्क का जो इनफर्मेशन फूल वीडियो आपने अगर नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन पर इसका लिंक दे रहा हूं आप जाके जुरूर एकबर चेक कर लीजएगा तो फ्रेंड्स पहला कुस्टिन जो है ये सावफर वाला क्रोसवर को बनाता है डॉजी साउंड कंपणी ने और ये डॉजी साउंड का जो एफसाइड है www.dodgysound.com पर आपको ये मिल जाएगा तो वहां से अब बाई कर सकते हैं सेकेंड जो क्ष्चन था इसका प्राइस कितना है तो फ्रेंड्स देखिए इस क्रोसवर नेटवर्क का जो प 400 रूपीज आप 400 रूपीज पे आप इसको आप बाई कर सकते हैं आप चलते हैं थार्ड कॉस्चन तो फ्रेंड्स देखिए इस क्रोसवर में आप लोट मैक्सिमम कितना दे सकते हैं ये भी कॉस्चन मुझे बहुत सारे लोगों ने पूचा है तो ये जो क्रोसवर नेटव आप इस पे 200 वाट तक लोट किसी भी सावफर का आप यहां से कनेक्शन कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है और नेक्स्ट कॉस्चन ये है मिनिमम और मैक्सिमम कितना इंच का सावफर यूज कर सकते हैं देखिए दोस्तों इस क्रोसवर में नेटवर्ट पे आप मिनिम मैक्सिमम 6 इंच और मैक्सिमम 15 इंच तक सावफर का आप इस पे यूज कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट कुस्चिन जो था इसको लेकर इस क्रोसवर नेटवर्ट पे कितने पीस सावफर आप यूज कर सकते हैं तो देखिए इस क्र प्लस हंडेड़ वाट यानि 200 वाट तक लोड़ आप इस पे दे सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है सिर्फ आप अपने एंप्लिफेर का जो ओम से उसको मैच करके लोड दीजिएगा आपका एंपलिफेर पे कोई दिक्कत नहीं आएगा और इस पें 200 के उपूर थोड़ ज्यादा भी लोड पड़ जाए तो कोई दिक्तत की बात नहीं है तो फ्रेंस यहां पर देखिए यह जो टर्मिनल है यह इनपूट है माइनस और प्लस यहां से आपको इनपूट देना है एम्पलीफेर से जो स्पिकर टर्मिनल के लिए जो आउपूट हो रहा है उस और को आ प्लस का कनेक्शन कर दियेगा अगर आप इस टाइप का क्रूसवर नेटवर्क यूज़ करते हैं तो आपको एम्पलीफेर पे लोपास फिल्टर लगाने की जोरुवत नहीं है तो यह सबसे आसान और सिंप्ल तरीका आम अध्मी के लिए तो जो लोगों को लोपास यूज़ कर सकते हैं दो ही टाइप से बेस्ट जो लो फ्रिक्वेंसी है और आपको एक बेहतरीन बेस सुनने को मिल जाएगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप सबको जरूर पसंद आया अगर इस वीडियो रिलेटेट आपका कोई और भी क्वेस्टन है त और इस वीडियो को लाइक स्यार जरूर कीजेगा तो फ्रेंट्स मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो पर तब तक आप सब सरक्सित रहे खुस रहे जैहिंद